दोस्तो जिसका डर्था आफिरकार वही हुआ इस बड़ी मचली ने हमारी गोल्ड फिश को मार मार कर उसकी हलत खराब कर दी है तो चलिए गोल्ड फिश को भार निकाल कर उसकी हलत चेक करते हैं फिर गोल्ड फिश की सेफटी के लिए हम उसको इस वाले टैंक में सिफ्ट कर देंगे तो चलिए पहले देखते हैं कि बड़ी मशली ने इसको कितना नुकसान दिया है यहां से इसके फिंस पर ब्रेड ब्रेड स्पॉट आ रहे हैं मैंने थोई देर दबाई डाल कर इसको इस बाल्टी में रखा है पानी का टेंपरचर ठीक होने के बाद मैंने इसको इस वाले किरम में डाल दिया है तो इसके आगे की अपडेट में आपको नेक्स पार्ट में दूगा